बात कर लेते हैं ये कितने की मिल रही है। तो ये पल्सर जो आपको मिलेगी उत्तर प्रदेश, यानी कि मैं प्रयागराज में हूँ और जौनपुर से ली है, दोनों जगह का रेट मैं ऑन रोड बता देता हूँ, क्योंकि ये कार्बन एडिशन है और ये आपको मिलेगी गाड़ी यहाँ पर प्रयागराज में एक और एकदम ऑनेस्ट रिव्यू, यानी कि जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है इन सात दिनों में जो मैंने गाड़ी चलाई है, क्योंकि इसको मैंने जौनपुर से ख़रीदी है और इस समय मैं प्रयागराज में आ गया हूँ। प्रयागराज हाईटेक सिटी आप देख रहे हैं, यहाँ पे मैं आकर के ये है Pulsar 125, जो कि 125 अगर यहाँ से मैं हाथ लगा दूँ और हटा दूँ तो आप कह नहीं सकते कि कौन सी है, 150 या 125 सीसी। बट ये है इस समय आपके सामने 125 सीसी की कार्बन कलर्ड। कार्बन कलर्ड आप जान रहे हैं कि कार्बन कलर कैसी होती है, ये मैं आपको दिखाना चाहूँगा। अगर आपको यहाँ पे देखिए, ये जो चमक आ रही है, ये जो डॉट्स दिख रहे हैं, ये कार्बन कलर में आती है और इसके लिए आपको जो पे करना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू जौनपुर और प्रयागराज में जो इसका प्राइस है वो मैं आपको बता पाऊँगा, क्योंकि ये जो प्राइस है कम से कम आठ हज़ार से नौ हज़ार रुपये महंगी पड़ती है ब्लैक कलर से, और इसकी क्या मतलब ऑन रोड प्राइस है वो मैं आपको बताऊंगा। और एकदम ऑनेस्ट रिव्यू, यानी कि जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है इन सात दिनों में जो मैंने गाड़ी चलाई है, क्योंकि इसको मैंने जौनपुर से ख़रीदी है और इस समय मैं प्रयागराज में आ गया हूँ। प्रयागराज हाईटेक सिटी आप देख रहे हैं, यहाँ पे मैं आकर के इसका वीडियो शूट कर रहा हूँ और यहाँ पर आपको मैं इसके बारे में बताऊँगा कि क्या मेरा एक्सपीरियंस रहा और मैंने यही क्यों ली, क्यों मैंने आठ हज़ार रुपये महंगी चीज़ ली, वो बात की बात है। बट यहाँ पे मेरे सामने ऑप्शन था अभी सबसे लेटेस्ट गाड़ी का, जिसको रेडर कहते हैं टीवीएस की, तो मैंने बजाज में क्यों गया। एक्चुअली सीन ये है गाइस कि यहाँ पे मैं पहली चीज़ तो आप देखिए इसका जो लुक है वो बड़ा ही मस्कुलर है, ठीक है, बहुत ही हाईटेक सा दिखता है। वैसे हाईटेक सिटी में भी मैं खड़ा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे इसका जो लुक है वो बहुत ही मस्कुलर है। यहाँ पे आप देख रहे हैं थोड़ी गाड़ी गंदी हो गई है क्योंकि इतनी दूर से लेकर के आया हूँ यहाँ पर। इसका जो आप देख पा रहे हैं ये जो पिलियन बैठता है और जो इसका जो सॉकर है बहुत ही काफ़ी अच्छा है यहाँ पर, और ये नाइट्रॉक्स सॉकर लगा हुआ है यहाँ पे। इंजन जो आप इसका देखने की कोशिश मैं आपको कर बता रहा हूँ यहाँ पे कि ये जो इंजन है इसका इतना हैवी दिया हुआ है। हैवी इन द सेंस कि आप अगर जाते हैं एस पी वन ट्वेंटी फाइव में जाते हैं या तो फिर आप रेडर में जाते हैं तो बड़ा खालीपन सा लगता है। एक्चुअली है क्या चीज़ की पहली चीज़ तो ये 141 किलो की गाड़ी है, ठीक है, और वो सब 120 122 किलो की गाड़ी आती है जो कि 20-25 किलो के अराउंड सस्ती, मतलब भारी और हल्की का डिफरेंस आता है। लेकिन ये इतनी भारी है तो इसमें कहीं ना कहीं एक चीज़ तो आप मन बना लीजिए कि इसमें कहीं ना कहीं आपको एवरेज से थोड़ा सा आपको वो कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। अगर उसमें 10 किलोमीटर का एवरेज बढ़ के आ रहा है तो इसमें 10 किलोमीटर एवरेज कम आएगा। बट है क्या चीज़ कि ये स्टेबल गाड़ी है। आप वज़न गाड़ी लेते हैं, आप लॉन्ग रूट जाते हैं तो आपको क्या होता है कि काफ़ी अच्छे से इसमें आपको स्टेबिलिटी मिलती है। आप लॉन्ग रूट में लेकर के आ गए, एक बार में चली आई गाड़ी और कहीं कोई दिक्कत नहीं। पहली चीज़ तो भारी है, वज़न है, रोड पे थम करके चलती है, तो इस बात में नो डाउट। ये ऑनेस्ट रिव्यू मैं आपको बता रहा हूँ, मैं इसके वो नहीं बता रहा हूँ कि हाँ कितनी पिकअप है, क्या सारी चीज़ें, वो तो सारी गाड़ियों में अपनी जगह उन्नीस बीस है और वज़न है तो थोड़ा सा इसका इनिशियल पिकअप जो है थोड़ा लेट स्टार्ट होता है, बट जब पिकअप आती है तो ये सबको पीछे भी कर देती है। इसमें भी आप और वीडियो भी देख सकते हैं और जो बाइकर्स हैं उनके भी वीडियो देख सकते हैं। तो ये अपने वजन से कहीं ना कहीं वो होती है। बाकी देखिए एक्चुअली क्या है, लॉन्ग टाइम चलना है सारा चीज़, तो लोहा लट गाड़ी जिसे कहते हैं, ठीक है। और इसमें जो बैठने का जो इसका राइडिंग पोजीशन है वो भी काफ़ी अच्छी है, कहीं भी हवा में लहराएगी नहीं। आप काफ़ी नब्बे उब्बे की स्पीड भी जाते हैं तो आपको ये नहीं लगेगा कि ये हवा में उड़ना चालू हो गई है, क्योंकि इसका वजन ही इसको पकड़ के रोड से थाम के रखता है। तो ये चीज़ अगर आप मानते हैं तो दूसरी चीज़ भाई पल्सर है, देसी गाड़ी है, इसके पार्ट्स सस्ते मिल जाते हैं, सारी चीज़ें। हाँ अगर आप ये कोई कहता है कि भैया इसका रीसेल वैल्यू आपको नहीं मिलेगा, तो भाई आप गाड़ी क्या रीसेल के लिए खरीदते हैं? भाई आप खरीदते हैं कि आपके साथ काफ़ी अच्छे समय तक वो चले। बाकी बात की बात है, वो बेचना है नहीं बेचना है वो समझ में आती है, लेकिन हाँ आदमी के माइंड में आता है भैया रीसेल वैल्यू। अरे भैया हमें रीसेल ही करना होता तो हम नई गाड़ी क्यों खरीदते हैं, हम सेकेंड हैंड गाड़ी ही क्यों कोई दूसरी कंपनी के ले चुके होते, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारा सिस्टम आपको समझ में आ गया होगा। और मैं इसका नाइट व्यू भी दिखाऊंगा जो इसका फोकस है, क्योंकि इसमें हैलोजन बल्ब दिए हुए हैं और ये देख रहे हैं ये सॉफ्ट यहाँ पे इंडिकेटर दिया हो गया है। और यहाँ पे ये जो कलर है भाई गजब लगती है गाड़ी, मतलब आप कहेंगे कि हाँ भाई कोई गाड़ी है, इसमें पिकअप भी है, टॉर्क इसका सबसे ज़्यादा अच्छा है एस पी वन ट्वेंटी के मुकाबले, ठीक है। होंडा की जो है S P one twenty five आती है और रेडर आती है, तो इसका वो देखिए फोर वॉल्व है, ये टू वॉल्व का इंजन है, इसमें D T C D T S I ख़त्म कर दिया गया है, ठीक है। और ये जो है एफ आई इंजन है, फ्यूल इंजेक्शन पर है, इसमें बैटरी से फ्यूल इंजेक्शन, इसका मोटर इसके अंदर, और फ्यूल कैपेसिटी इसके अंदर जो है साढ़े ग्यारह लीटर का टैंक दिया गया है। इसमें आप डिस्क ब्रेक देख रहे हैं यहाँ पर लगा हुआ है। और ये आपको काफ़ी अच्छी लगेगी जिस टाइम आप इसको चला रहे हैं। मैं सच बता रहा हूँ, अगर आप गाड़ी खरीदने का ही प्लान बना रहे हैं और गाड़ी लेना ही है तो यहाँ पे ले सकते हैं Pulsar 125। यहाँ पे फिफ्थ आपको देख रहे हैं, पहला डाउन है, बाकी का अप में सारा गियर लगता है और काफ़ी अच्छे गियर्स हैं। और इसका देख रहे हैं ये जो इंजन इतना मोटा दिया गया है, ये इसलिए दिया गया है कि लॉन्ग टाइम मतलब काफ़ी अच्छे से इसका पिकअप वगैरह जो है आगे चल करके काफ़ी अच्छा हो जाता है। अभी तो नई गाड़ी है, मैं इसके बारे में क्या बताऊं, लेकिन आगे जैसे जैसे मेरा इसका एक्सपीरियंस और अच्छा होता जाएगा, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी एक बजाज की गाड़ी है प्लेटिना, मैंने उसके बाद इसको अपग्रेड किया है, वो भी है इस समय और मैं काफ़ी खुश हूँ बजाज से, क्योंकि इसकी आवाज़ वगैरह भी काफ़ी मस्त लगती है और बहुत ही अच्छी, और ये देखने में भी काफ़ी अच्छी है, ये आप देख पा रहे हैं, जो भी ऑनेस्ट व्यू है वही मैं आपको बता रहा हूँ, मुझे जो अच्छा लग रहा है। बाकी आपको क्या लग रहा है, कैसा लग रहा है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ये इसका देख रहे हैं यहाँ पे सेमी डिजिटल यहाँ पर आपको दिख रहा है, और इसको मैं ऑन करूँगा यहाँ पर तो ये देखिए ये सारी चीज़ें आपको इसके अंदर मिल जाती है। यहाँ पे फ्यूल इंडिकेटर है, यहाँ पे डिस्टेंस टू एम्प्टी दिया हुआ है, ट्रिप है, ठीक है, कितना चली है, और ये टॉर्क जो यहाँ पे दिखाता है उसका, ठीक है, आरपीएम मीटर जो है वो दिखाता है। बाकी का भाई गाड़ी अभी बहुत ही ख़तरनाक है, ई ट्वेंटी अपडेट वाली जो आ रही है, ये तो सारे वीडियोस में आपको अलग देखने को ही मिल जाएगी। ब्लैक इसका जो है देख रहे हैं, ये कैप है, फ्यूल कैप जो आता है। बाकी यहाँ पे इस तरह से है सारे सिस्टम, मिरर लगे हुए मिलते हैं एजेंसी से। हाँ, अब बात कर लेते हैं ये कितने की मिल रही है। तो ये पल्सर जो आपको मिलेगी उत्तर प्रदेश, यानी कि मैं प्रयागराज में हूँ और जौनपुर से ली है, दोनों जगह का रेट मैं ऑन रोड बता देता हूँ, क्योंकि ये कार्बन एडिशन है और ये आपको मिलेगी गाड़ी यहाँ पर प्रयागराज में एक लाख ग्यारह हज़ार की, और अगर इसी में ब्लैक में जाते हैं तो वो आपको मिलेगी एक लाख दो हज़ार से एक लाख एक हज़ार तक में। सिर्फ कार्बन एडिशन महंगे होने के कारण इस तरह से सिस्टम हुआ है। बाकी का आप जो है जौनपुर से मैंने इसको ली है एक लाख दस हज़ार की, तो ये इस तरह के आसपास हो जाती है। मोल भाव करना पड़ता है भाई, बड़ा ही कन्फ्यूज़न होता है। तो इस तरह से बाकी मुझे नंबर जो है इसका यूपी सत्तर ही मिल जाएगा। मैं किसी भी ज़िले से आप कोई भी गाड़ी लें, जिस ज़िले का चाहते हैं वहाँ का नंबर आपको इसका अलाटमेंट हो जाएगा। बाकी वीडियो कैसी अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा। इसका नाइट का जो फोकस है वो मैं आने वाले वीडियो में आपको बता के बताऊंगा, क्योंकि अभी तो दिन है और जब फोकस का टाइम आएगा नाइट में तो उसका एक वीडियो अलग से मैं बनाऊंगा। और जो भी मेरा एक्सपीरियंस रहेगा इसके रिगार्डिंग मैं ज़रूर बताऊंगा। कुछ भी पूछना है आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दीजिए ATUL को इजाज़त। Till then good bye.